मुश्किल जरूर है मगर ठहरा नहीं हूं मैं, मंजिल से कह दो कि अभी पहुंचा नहीं हूं मैं। Dehradun के बुजुर्ग चिकित्सक डॉक्टर योगी ऐरन इन्हीं पंक्तियों को सही साबित कर रहे हैं। जी हां, डॉक्टर योगी को इस साल पद्मश्री पुरस्कार देने की घोषणा हुई। किसी न किसी दुर्घटना के चलते त्वचा में विकृति आ जाने पर तमाम लोग आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण प्लास्टिक सर्जरी नहीं करवा पाते हैं। ऐसे ही लोगों के लिए देवदूत बनकर काम कर रहे हैं बयासी साल के बुजुर्ग प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर योगी। अब तक 5000 से ज्यादा लोगों की फ्री प्लास्टिक सर्जरी इन्होंने की है। इसी सेवा भाव का नतीजा है कि साल 2020 के पद्म पुरस्कारों की सूची में डॉक्टर ऐरन का नाम शामिल किया गया है। डॉक्टर योगी को सम्मान मिलने से उत्तराखंड का मान बढ़ा है।
उपलब्धि तो है, खुशी की बात है कि मेरी मेहनत को लोगों ने समझा, लेकिन प्रेशर भी है। अब मैं गलती की गुंजाइश नहीं रखूँगा, चाहूँगा कि हर मरीज़ मेरा ठीक हो, हर मरीज़ मुझसे खुश रहे, तो प्रेशर भी बढ़ा है, खुशी भी है लेकिन प्रेशर डेफिनेटली बढ़ा है।
तो 5000 से ज़्यादा ऐसे लोगों को जो ज़रूरतमंद थे उनकी प्लास्टिक सर्जरी की है डॉक्टर योगी ने। और यही वजह है कि इस बार जब पद्म सम्मानों की घोषणा की गई तो उनमें इनका नाम शामिल किया गया है। जिस तरह का सेवा भाव इन्होंने दिखाया है, क्योंकि आर्थिक रूप से जो लोग कमज़ोर होते हैं और एक्सीडेंट की वजह से या फिर किसी वजह से जलने की वजह से उन्हें इस प्लास्टिक सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे लोग प्लास्टिक सर्जरी का पैसा जो है, खर्च जो है वो नहीं वहन कर पाते हैं, जिस वजह से आ, उनके साथ ये स्थिति होती है, या तो आ, वही त्वचा रोग उसी त्वचा विकृति के साथ उन्हें आगे जीना पड़ता है। लेकिन उनके लिए देवदूत नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे डॉक्टर योगी को, क्योंकि जिस तरीके से अभी तक 5000 लोगों को ठीक कर चुके हैं, प्लास्टिक सर्जरी उनकी कर चुके हैं, और वो भी मुफ्त। जो जिस तरीके का होता है, जो जितना सक्षम होता है उस तरीके से उसकी मदद की जाती है। ये सेवा भाव अगर हर किसी इंसान में आ जाए और जिसकी जो ड्यूटी बनती है वो ड्यूटी अगर सही तरीके से पूरा कर ले तो वाकई में ये देश और भी खूबसूरत हो जाएगा। क्योंकि देखिए अस्सी साल से ऊपर उम्र है इनकी और जिस सेवा भाव से जुड़े हुए हैं उसको सरकार ने पहचाना और फिर इन्हें सम्मानित करने की ठानी। प्लास्टिक सर्जरी कर 5000 से अधिक लोगों की अभी तक कर चुके हैं और आगे भी जब तक प्लास्टिक सर्जरी वो कर पाए, क्योंकि उम्र हो चुकी है, लेकिन उसके बाद भी हारे नहीं हैं। तो कहते हैं कि कुछ जो पंक्तियां हमने पहले आपको बताई थी वो पंक्तियां बिल्कुल सटीक बैठती हैं डॉक्टर योगी पर, क्योंकि अभी भी आ, मदद करने की, सेवा करने की, सेवा भाव से, और ऐसे बहुत कम डॉक्टर्स मिलते हैं। हालांकि हर प्रोफेशन की हम बात कर ले तो हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है जो अपने प्रोफेशन को न सिर्फ प्रोफेशन समझे बल्कि उसमें सेवा का भाव भी हो।